आधुनिक जीवन शैली में लोग अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना अक्सर भूल जाते हैं, जिससे धीरे धीरे कई क्रॉनिक बीमारियाँ जन्म लेने लगती हैं। उच्च रक्तचाप, डायबिटीज, थायराइड और अन्य स्वास्थ्य समस्याएँ आजकल काफी आम हो गई हैं और इसके इलाज में महँगी दवाइयों और उपचारों का सहारा लिया जाता है। हालाँकि, क्या आपने कभी सोचा है कि आपके शरीर के अंदर ही एक ऐसा गुप्त हथियार मौजूद है जो न केवल इन बीमारियों से लड़ सकता है, बल्कि उन्हें पूरी तरह से ठीक करने में भी मदद कर सकता है? आज हम 36 घंटे के उपवास के बारे में जानेंगे, जो हमारे शरीर को रोगमुक्त बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। उपवास एक प्राचीन प्रथा जो आधुनिक जीवन शैली में भी लाभकारी है। उपवास की प्रथा प्राचीन काल से ही चली आ रही है और इसे विभिन्न संस्कृतियों और धर्मों में सम्मानित स्थान दिया गया है। केवल धार्मिक दृष्टिकोण से ही नहीं, बल्कि विज्ञान भी मानता है कि उपवास हमारे स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में सहायक होता है। आज विज्ञान भी इसे एक असरदार उपाय के रूप में मानता है, जो हमारे शरीर को विषाक्त पदार्थों से मुक्त करने, पाचन प्रणाली को सुधारने और मानसिक स्पष्टता को बढ़ाने में मदद करता है। उपवास का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह हमारे शरीर में ऑटोफैगी नामक प्रक्रिया को सक्रिय करता है, जो पुराने और क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को नष्ट कर देता है और उन्हें नई स्वस्थ कोशिकाओं में बदलने में सहायक होता है। इसे शरीर की स्वाभाविक सफाई प्रक्रिया भी कहा जा सकता है। ऑटोफैगी शरीर की स्वाभाविक सफाई और पुनर्निर्माण प्रक्रिया। ऑटोफैगी एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें शरीर के अंदर ही कोशिकाएँ खुद को साफ करती है, क्षतिग्रस्त हिस्सों को निकाल देती है और फिर से मजबूत कोशिकाओं का निर्माण करती है। ये तब होता है जब शरीर को कुछ समय तक भोजन नहीं मिलता। भोजन के अभाव में शरीर अपने बचे हुए ऊर्जा स्रोतों का उपयोग करके पुराने या बीमार कोशिकाओं को नष्ट करता है और उन्हें पुनर्नवीनीकरण कर नई कोशिकाओं में बदल देता है। यह प्रक्रिया शरीर को स्वाभाविक रूप से ठीक करने और उसे स्वस्थ बनाए रखने में सहायता करती है। आइए जानते हैं कि 36 घंटे के उपवास में ऑटोफैगी कैसे कार्य करती है और शरीर में क्या-क्या बदलाव होते हैं। 36 घंटे के उपवास के दौरान शरीर में होने वाले परिवर्तन। उपवास के दौरान शरीर कई चरणों से गुजरता है और हर घंटे के साथ नए-नए लाभ मिलते हैं। आइए विस्तार से समझते हैं कि 36 घंटे के उपवास में हर चरण के दौरान शरीर में क्या होता है। 8 घंटे के बाद उपवास शुरू करने के लगभग 8 घंटे बाद शरीर में रक्त शर्करा के स्तर में कमी होने लगती है और शरीर धीरे-धीरे वसा को ऊर्जा स्रोत के रूप में उपयोग करने लगता है। इससे शरीर की अतिरिक्त चर्बी कम होने लगती है और वजन घटने की प्रक्रिया शुरू होती है। 12 घंटे के बाद 12 घंटे के बाद शरीर में कीटोन नामक केमिकल्स बनने लगते हैं। ये केमिकल्स लीवर में बनते हैं और जब रक्त में ग्लूकोज की कमी होती है तब ये ऊर्जा का प्रमुख स्रोत बनते हैं। इससे मस्तिष्क को अतिरिक्त ऊर्जा मिलती है और मानसिक स्पष्टता बढ़ती है। इसके अलावा कीटोन भूख को भी नियंत्रित करते हैं, जिससे भूख की भावना धीरे धीरे कम हो जाती है। तेरह घंटे के बाद इस समय तक शरीर में ग्रोथ हार्मोन का स्तर बढ़ने लगता है, जो शरीर की आयु बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करता है और चर्बी को जलाने में सहायक होता है। पुरुषों में इस दौरान टेस्टोस्टेरोन का स्तर 1300 परसेंट तक बढ़ सकता है। 17 घंटे के बाद इस चरण में शरीर खुद की मरम्मत प्रक्रिया को तेज करता है और क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को नष्ट करता है। ये कोशिकाएँ शरीर के बचे हुए विषाक्त पदार्थों को निकालने में सहायक होती है, जिससे शरीर की आंतरिक प्रणाली साफ और स्वस्थ रहती है। 24 घंटे के बाद इस समय तक शरीर की पूरी पाचन प्रणाली को रीसेट करने का कार्य शुरू हो जाता है और नए आंतों की कोशिकाओं का निर्माण होता है। इससे पाचन तंत्र की कार्यक्षमता बढ़ती है और पेट संबंधी समस्याओं में राहत मिलती है। 36 घंटे के बाद 36 घंटे के उपवास के बाद शरीर शरीर में जमा जिद्दी चर्बी, विशेषकर पेट के आसपास की चर्बी को जलाना शुरू करता है और उसे ऊर्जा के रूप में उपयोग करता है। इस समय मस्तिष्क को भोजन की खोज के लिए प्रेरित किया जाता है, जिससे मस्तिष्क अधिक सक्रिय हो जाता है और समग्र मानसिक स्वास्थ्य में सुधार आता है। बहत्तर घंटे के बाद, बहत्तर घंटे के उपवास के बाद शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली का पुनर्निर्माण होता है और नई प्रतिरक्षा कोशिकाएँ बनती है। इस प्रक्रिया से पुराने और बीमार कोशिकाओं को नष्ट कर दिया जाता है, जिससे शरीर स्वस्थ और मजबूत बनता है। उपवास के लाभ जानिए क्यों करना चाहिए 36 घंटे का उपवास। 36 घंटे का उपवास आपके शरीर को कई अद्वितीय लाभ प्रदान करता है, जो न केवल आपके शारीरिक स्वास्थ्य को सुधारता है, बल्कि मानसिक और भावनात्मक स्वास्थ्य में भी योगदान देता है। आइए उपवास के प्रमुख लाभों पर नजर डालते हैं। वजन घटाने में मदद। चर्बी को ऊर्जा में बदलने से शरीर में जमा अनावश्यक चर्बी कम होती है। पाचन तंत्र का सुधार। 24 घंटे के बाद पाचन तंत्र का पुनर्निर्माण होता है, जिससे पाचन शक्ति मजबूत होती है और पेट संबंधी समस्याएँ दूर होती है। प्रतिरक्षा प्रणाली में वृद्धि। शरीर में नई प्रतिरक्षा कोशिकाओं का निर्माण होता है, जिससे बीमारियों से लड़ने की शक्ति बढ़ती है। अवसाद और मानसिक तनाव में कमी। उपवास से मानसिक स्पष्टता बढ़ती है और मस्तिष्क में सकारात्मक परिवर्तन आते हैं, जिससे मनोबल बढ़ता है और अवसाद में कमी होती है। अल्जाइमर और कैंसर के जोखिम में कमी। ऑटोफैगी प्रक्रिया शरीर की बीमार कोशिकाओं को नष्ट कर देती है, जिससे अल्जाइमर, कैंसर और अन्य गंभीर बीमारियों के जोखिम में कमी आती है। उपवास के दौरान और बाद में कौन से खाद्य पदार्थ खाएँ? उपवास के बाद शरीर को सही प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, ताकि उसे पुनः ऊर्जावान और स्वस्थ बनाए रखा जा सके। यहाँ पाँच खाद्य पदार्थों का उल्लेख किया गया है, जो उपवास के बाद आपके शरीर के लिए लाभकारी साबित हो सकते हैं। एक, एवोकाडो। एवोकाडो में स्वस्थ वसा होती है, जो भूख को नियंत्रित करती है और उपवास के बाद तुरंत भूख की भावना को कम करने में सहायक होती है। इसके सेवन से ऊर्जा प्राप्त होती है और संतुलित पोषण मिलता है। दो, कॉफी।
कॉफी में मौजूद कैफीन से ऑटोफैगी को बढ़ावा मिलता है, लेकिन ध्यान दें कि ये ऑर्गेनिक और मोल्ड फ्री होनी चाहिए ताकि ये शरीर को नुकसान न पहुंचाए। कॉफी का सेवन संयमित मात्रा में करें ताकि इसके लाभ प्राप्त किए जा सके। तीन, ग्रीन टी। ग्रीन टी मस्तिष्क में ऑटोफैगी को बढ़ावा देने में सहायक है। ग्रीन टी में न्यूरोप्रोटेक्टिव प्रभाव होता है जो मस्तिष्क को स्वस्थ रखने में मदद करता है। ग्रीन टी का नियमित सेवन करने से ऑटोफैगी की प्रक्रिया में सुधार होता है और मस्तिष्क की कार्यक्षमता में वृद्धि होती है। चार, ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल में कई एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो शरीर में मौजूद क्षतिग्रस्त प्रोटीन को निकालने में मदद करते हैं। एक चम्मच ऑलिव ऑयल उपवास के बाद आपकी स्वास्थ्य को बढ़ावा दे सकता है। पांच, हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन होता है जो ऑटोफैगी को बढ़ावा देता है और कोशिकाओं को गहरी सफाई प्रदान करता है। इसे भोजन में शामिल करने से शरीर में विषाक्त पदार्थों की सफाई होती है। उपवास से पहले ध्यान देने योग्य बातें। उपवास करने से पहले यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने डॉक्टर से परामर्श लें, खासकर यदि आप किसी बीमारी का इलाज ले रहे हैं। उपवास एक मजबूत स्वास्थ्य प्रैक्टिस हो सकती है, लेकिन ये सभी के लिए उपयुक्त नहीं हो सकती। उपवास के दौरान पानी का सेवन सुनिश्चित करें। ये सुनिश्चित करें कि शरीर में जल की कमी न हो। हाइड्रेशन महत्वपूर्ण है ताकि आपके अंगों को सही ढंग से कार्य करने के लिए पर्याप्त पानी मिले। शुरुआत धीरे धीरे करें। यदि पहली बार उपवास कर रहे हैं तो 36 घंटे के उपवास की बजाय पहले छोटे उपवास से शुरुआत करें, जैसे कि 12 या 16 घंटे। धीरे धीरे समय बढ़ाएं ताकि शरीर को इसकी आदत हो सके। शारीरिक सक्रियता को सीमित रखें। उपवास के दौरान अत्यधिक शारीरिक श्रम करने से बचें। हल्की फुल्की गतिविधियों जैसे योग या धीमे चलने का अभ्यास करें ताकि शरीर की ऊर्जा को बरकरार रखा जा सके। नकारात्मक मानसिकता से बचें। उपवास के दौरान अपने मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखें। इसके दौरान कुछ लोगों को भूख और थकान के कारण चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है। ध्यान, प्राणायाम या हल्की स्ट्रेचिंग का अभ्यास करने से मानसिक शांति में मदद मिल सकती है। 36 घंटे के उपवास के बाद कैसे शुरुआत करें? उपवास के बाद भोजन करना भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके पाचन तंत्र ने थोड़े समय के लिए आराम किया होता है। अचानक भारी भोजन करने से पाचन में समस्या हो सकती है, इसलिए हल्के, पोषक और सादे भोजन से शुरुआत करें। उपवास के बाद भोजन की सूची। फलों से शुरुआत करें। सबसे पहले हल्के फल जैसे सेब, पपीता, तरबूज या केले खाएं। ये पाचन तंत्र को धीरे धीरे सक्रिय करेंगे और शरीर में ग्लूकोज का संतुलन बनाएंगे। हरी सब्जियां। स्टीम की हुई हरी सब्जियां जैसे पालक, गाजर और तोरई पचने में आसान होती है और इनमें आवश्यक पोषक तत्व होते हैं। दलिया या खिचड़ी, ये सुपाच्य और पेट पर हल्का होता है। दलिया या खिचड़ी शरीर को आराम से ऊर्जा देने के साथ साथ पाचन को बढ़ावा देते हैं। दही, दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं, जो पाचन में मदद करते हैं। यह आपके पेट के स्वास्थ्य को बहाल करने और इसे अच्छे बैक्टीरिया से संतुलित करने में सहायक होता है। नारियल पानी ये प्राकृतिक इलेक्ट्रोलाइट से भरपूर होता है और शरीर में तुरंत ऊर्जा और हाइड्रेशन प्रदान करता है। नारियल पानी पाचन में सुधार करने के साथ साथ शरीर को पुनर्जलीकरण में मदद करता है। उपवास के लाभों का दीर्घकालिक दृष्टिकोण। नियमित उपवास करना एक लंबी अवधि के स्वास्थ्य दृष्टिकोण से लाभकारी है। ये शरीर के विषाक्त पदार्थों को निकालने, पाचन में सुधार करने, मानसिक स्पष्टता को बढ़ाने और ऊर्जा स्तर को स्थिर बनाए रखने में मदद करता है। आप इस प्रकार की उपवास पद्धति को नियमित रूप से अपनाने से दीर्घकालिक लाभ पा सकते हैं। विशेषज्ञ मानते हैं कि महीने में एक बार 36 घंटे का उपवास करना शरीर के लिए दीर्घकालिक स्वास्थ्य लाभ प्रदान कर सकता है, जैसे कि प्रतिरक्षा प्रणाली को सशक्त बनाना, वजन घटाना और मेटाबॉलिज्म को बेहतर करना। इसके अलावा ये मानसिक स्वास्थ्य पर भी सकारात्मक प्रभाव डालता है, जिससे अवसाद और चिंता जैसी समस्याओं में सुधार हो सकता है। उपवास से जुड़े संभावित जोखिम और सावधानियाँ। हालाँकि उपवास के कई फायदे हैं, लेकिन कुछ लोग उपवास से जुड़े संभावित जोखिमों को नजरअंदाज नहीं कर सकते। कमजोरी और थकान। यदि आपके शरीर में ऊर्जा का भंडार पहले से कम है तो लंबा उपवास आपके ऊर्जा स्तर को कम कर सकता है। इसे ध्यान में रखते हुए अपनी गतिविधियों को सीमित करें। मधुमेह और रक्तचाप के रोगियों के लिए उपवास के खतरे। मधुमेह और रक्तचाप के रोगियों के लिए उपवास के दौरान रक्त शर्करा और रक्तचाप की नियमित निगरानी आवश्यक है, क्योंकि लंबे समय तक उपवास इनके स्तर में अनियमितता ला सकता है। प्रारंभिक कठिनाई। पहले कुछ बार उपवास करने पर सिर दर्द, चिड़चिड़ापन और ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई महसूस हो सकती है। इस स्थिति में छोटे छोटे उपवास से शुरुआत करके धीरे धीरे लंबी अवधि के उपवास की आदत डालें। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए अनुशंसा नहीं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को उपवास से दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये उनकी ऊर्जा आवश्यकताओं को प्रभावित कर सकता है। निष्कर्ष, अपने स्वास्थ्य के लिए उपवास को अपनाएँ। उपवास एक प्राचीन लेकिन आधुनिक विज्ञान द्वारा समर्थित तकनीक है, जो शरीर को विषमुक्त, स्वस्थ और ऊर्जावान बनाए रखने में सहायक है। 36 घंटे का उपवास एक अद्वितीय तरीका है, जिससे न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक स्वास्थ्य को भी सशक्त किया जा सकता है। ये शरीर में ऑटोफैगी प्रक्रिया को सक्रिय कर पुराने और बीमार कोशिकाओं को निकालता है, नई और स्वस्थ कोशिकाओं का निर्माण करता है और शरीर को रोगमुक्त बनाए रखने में मदद करता है। इसलिए अगर आप स्वास्थ्य समस्याओं से जूझ रहे हैं या अपने स्वास्थ्य को और अधिक बेहतर बनाना चाहते हैं तो एक बार 36 घंटे के उपवास को जरूर अपनाकर देखें। ये एक आसान, प्राकृतिक और प्रभावी तरीका हो सकता है, जो आपके शरीर और मस्तिष्क को एक नई दिशा दे सकता है। सावधानियाँ और अंतिम सुझाव। उपवास से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, खासकर अगर आप किसी गंभीर बीमारी का इलाज ले रहे हैं। अपने शरीर की सीमा को समझें और धीरे धीरे समय बढ़ाएँ। हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि उपवास एक प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली है, जो आपके शरीर की स्वाभाविक सफ़ाई और पुनर्निर्माण प्रक्रिया को मज़बूत बनाने के लिए होती है। इसका लाभ उठाने के लिए संयम, धैर्य और सही मार्गदर्शन आवश्यक है। इस प्रकार 36 घंटे का उपवास न केवल एक स्वस्थ जीवन शैली का अंग है, बल्कि ये हमारे शरीर के अंदर एक प्रकार की शुद्धि प्रक्रिया को पुनः सक्रिय करने का माध्यम भी है। अपने शरीर को स्वस्थ रखने और लंबे समय तक जीने के लिए इस प्रकार की स्वास्थ्य विधियों को अपने जीवन में शामिल करने का प्रयास करें।